तो फाइनली गाइस मैंने अपने गेम के अंदर ले लिया एक न्यू चमचमाता flying house को, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा औसम लग रही है और हवा में उड़ रही है। इस flying house को हमारे चोपड़ा गेमिंग भैया ने बनाया है। एंड गाइस आप सभी को इस flying house का लोकेशन भी बताने वाली हूँ तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। गाइस गाइस जैसा कि आप सभी देख ही सकते हो कि मैंने अपने गेम के अंदर न्यू flying house को ऐड कर दिया है। एंड अब बात कर लेते हैं इसकी लोकेशन की तो इसके लिए सबसे पहले आप सभी को अपने घर से बाहर निकल जाना है। एंड गाइस यहाँ पर आप सभी को किसी नए व्हीकल को स्पॉन करा लेना है। यहाँ पर मैं डिफेंडर को स्पॉन करा लेती हूँ, क्योंकि डिफेंडर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया और वो भी आरजीबी कलर में। एंड गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि मैं अपने डिफेंडर के अंदर बैठ चुकी हूँ और यहाँ पर आप सभी को घर के राइट साइड की ओर चले जाना है। एंड यहाँ पर से मैं अपने गाड़ी को फुल स्पीड में भगा लेती हूँ। वैसे गाइस मुझे गाड़ी चलाना तो नहीं आता, लेकिन मैं indian bike driving 3D को खेल खेल कर गाड़ी चलाना सीख गई हूँ। एंड यहाँ पर से आप सभी को राइट साइड की ओर मुड़ जाना है, जैसा कि मैं जा रही हूँ। एंड उसके बाद आप सभी को सीधे सीधे चले जाना है। फिर आप सभी को लेफ़्ट साइड की ओर मुड़ जाना है, जैसा कि मैं मुड़ रही हूँ। वैसे गाइस मैं आप सभी को बता देती हूँ कि इसका लोकेशन गाँव वाले साइड पर रहने वाला है। एंड गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि मैं यहाँ पर पहुँच गई हूँ और पहुँचते ही मैंने एक जेट पैक को स्पॉन करा लिया, क्योंकि उसका नाम flying house है तो flying house के लिए हमें जेट पैक तो चाहिए ही ना, क्योंकि वह flying house हवा में उड़ रही है। तो गाइस जैसा कि आप सभी देख ही सकते हो कि इस घर के ऊपर हमें flying house देखने को मिल जाता है। एंड गाइस flying house के ऊपर पहुँचते ही हमें बहुत सारे पेड़ देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से बनाया गया है। वैसे गाइस आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड गाइस अब उतर जाते हैं अपने जेट पैक से नीचे। लेकिन गाइस मैं बता देती हूँ, मुझे ऊंचाई से बहुत ज़्यादा डर लगता है। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, मुझे तो गेम खेलना ही पड़ेगा। जैसा कि आप सभी देख ही सकते हो कि ये flying house हवा में उड़ रही है। और गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि यहाँ पर बहुत सारे पंखुड़ी भी लगाए गए हैं मतलब कि पंखे, जो कि इस गेम के लिए काफ़ी शानदार व्यू दे रहा है। गाइस मैंने तो आप सभी को flying house को बाहर से दिखा दिया है, लेकिन अब बारी है flying house को अंदर से देखने की। तो गाइस जैसा कि आप सभी देख ही सकते हो कि मैं अंदर पहुँच गई हूँ और यहाँ पर बहुत सारे लैंप भी लगे हुए हैं। जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि हमारे indian bike driving 3D का न्यू अपडेट आ चुका है, जिसमें न्यू न्यू फर्नीचर को ऐड किए गए हैं। तो हमारे भैया ने नए फर्नीचर से इस flying house को पूरी तरीके से सजा दिया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा औसम लग रही है। एंड गाइस हमें यहाँ पर सोफा भी देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप सभी बैठ भी सकते हो। एंड गाइस यहाँ पर हमें टीवी भी देखने को मिल जाता है और उसके साथ ही साथ टेबल भी देखने को मिल जाता है, जिसमें आप सभी पैसे भी रख सकते हो। अरे गाइस मैं तो मज़ाक कर रही हूँ और साथ ही साथ हमें यहाँ ऊपर पंखे भी देखने को मिल जाता है, जो कि चल रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर हमें बेड भी देखने को मिल जाता है।
और बहुत सारे लैंप भी देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। एंड गाइस आप सभी देख ही सकते हो कि इस flying house का लैंप काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। मेरा कहने का मतलब यह है कि यहाँ बहुत सारे लैंप को स्पॉन किए गए हैं जो कि काफ़ी अमेजिंग व्यू दे रहा है। लेकिन गाइस अब मैं आप सभी को flying house को ड्रोन की मदद से भी दिखा देती हूँ, क्योंकि जब से हमारे गेम में ड्रोन आया है, तब से हर एक वीडियो में मैं आप सभी को ड्रोन शॉट दिखाती हूँ। एंड गाइस यहाँ पर flying house के सामने का एरिया पूरे तरीके से खाली है। एंड गाइस यहाँ पर साइड में हमें सीढ़ी भी देखने को मिल जाती है। इन सीढ़ी की मदद से मैं पहुँच गई हूँ ऊपर और ऊपर से नीचे का व्यू काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है। एंड गाइस मैं आप सभी को ऊपर से दिखा देती हूँ कि यहाँ पर दस पंखे लगे हुए हैं जो कि flying house को उड़ने में मदद कर रहा है। गाइस यहाँ साइड में हमें एक छोटा सा गार्डन भी देखने को मिल जाता है, जहाँ पर बहुत सारे पेड़ पौधे भी लगे हुए हैं। वैसे गाइस आप सभी को flying house कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।